जय हिंद everyone, welcome to Delta Defence Academy. स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग करने वाले हैं एक पूरी World History की सीरीज जो आपके NDA के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहले हमने कवर अप किया अपना पूरा फ्रेंच रिवोल्यूशन, आज हम बात करने वाले हैं Russian Revolution के बारे में, ठीक है। एज वी ऑल नो कि क्वेश्चंस जो हैं फ्रेंच रिवोल्यूशन, Russian Revolution या यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी की अगर हम बात करें, इन सब पूरी की पूरी हमारी World History में जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो हमारे फ्रेंच रिवोल्यूशन या फिर Russian Revolution से बनते हैं, ठीक है। And in every single examination of your NDA हमने देखा है कि एक से दो क्वेश्चन जो है फ्रेंच रिवोल्यूशन और एक से दो क्वेश्चन Russian Revolution से हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो आज हम उसी अपने Russian Revolution को आगे पढ़ेंगे, बात करेंगे World History की, क्या-क्या हुआ है Russian Revolution में, कैसे कैसे चीज़ें जो इवेंट्स हुई हैं वो कैसे कैसे घटी हैं, उनका क्या इंपैक्ट रहा है, पूरी वर्ल्ड जो जो जियोपॉलिटिक्स पर वर्ल्ड की क्या इसका इंपैक्ट बनता है, ठीक है। तो उस सब की हम बात करेंगे और देखेंगे अपने Russian Revolution को। I hope कि आप सभी लोग अपने घर में बैठ के अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। You are working hard for your NDA examination. As we all know कि ये फेस्टिव सीजन है, बट स्टिल इस फेस्टिव सीजन को और ज़्यादा फेस्टिविटीज़ जो हैं इतने सारी हमारी, इन फेस्टिविटीज़ को और ज़्यादा अच्छा करना है और ज़्यादा खुशहाल बनाना है by taking the selection in your NDA written examination. So look forward to it. ये जो हमारा Russian Revolution है काफ़ी बड़ा है, तो इसे हम बेसिकली क्या करेंगे, इसे हम डिफरेंट पार्ट्स में बांट लेंगे। जैसे कि हम बात करेंगे पहले Russian Revolution, Russian Revolution से पहले के इवेंट्स के, ठीक है, कि Russian Revolution जो है उसकी स्टार्टिंग कैसे हुई है, उससे पहले हमारे रशिया की सोसाइटी कैसी थी, फ्रेंच रिवोल्यूशन का क्या इंपैक्ट आया है यूरोप के अंदर, तो वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। उसके बाद फिर हम बात करेंगे कि Russian Revolution में क्या क्या इवेंट्स हुई है। जैसे जब हम Russian Revolution की बात करते हैं तो हम बात करते हैं 1905 के रिवोल्यूशन की बात करते हैं, अक्टूबर रिवोल्यूशन ऑफ 1917 की हम बात कर रहे हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि क्या क्या policy changes after Russian Revolution जो हैं रशिया में हमें देखने को मिलते हैं, तो वो सारी बात हम आज करेंगे, ठीक है। तो Russian Revolution की हम शुरुआत करते हैं। तो Russian Revolution को समझने से पहले हम समझते हैं कि जो सोसाइटी है वो कैसे चेंज हुई, क्या-क्या चेंजेस आए हमारी यूरोपियन सोसाइटी में आफ्टर दी फ्रेंच रिवोल्यूशन, ठीक है। तो जैसे कि हमने फ्रेंच रिवोल्यूशन में भी बात की थी कि फ्रेंच रिवोल्यूशन से हमें आइडिया मिलता है ऑफ लिबर्टी एंड इक्वालिटी। तो ये जो लिबर्टी और इक्वालिटी और आइडिया ऑफ फ्रीडम जो था ये बेसिकली पूरे यूरोप में काफ़ी तेजी से फैल गया आफ्टर फ्रेंच रिवोल्यूशन। जो बाकी के कंट्रीज थे उन लोगों को भी लगने लगा that they can also achieve freedom of ideas, freedom of speech and they can also achieve this equality वाली जो वो फीलिंग है वो पूरे के पूरे यूरोप में कहीं ना कहीं घूमनी शुरू हो गई, ठीक है। अब इसका जो इंपैक्ट है पूरी यूरोपियन सोसाइटी पर ऐसा हुआ कि हम देखते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में different different type of revolutions जो हैं लोगों ने अपनी गवर्नमेंट के अगेंस्ट किए हैं to get themselves free from the monarchy और डिक्टेटरशिप और टायरनी, जो भी वहां पर बेसिकली उस टाइम पर गवर्नेंस का सिस्टम रहा होगा, ठीक है।
तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन जो है इसका काफ़ी डीप इंपैक्ट रहा है हमारी यूरोपियन सोसाइटी में, ठीक है। तो वही इसमें बताया गया है कि French Revolution circulated the idea of freedom and equality in Europe which impacted the political scenario of every European country. Her European country का पॉलिटिकल सिनारियो इंपैक्ट किया गया किसके द्वारा? By idea of freedom and equality, ठीक है। After French Revolution new ideas about individual rights, ठीक है, टू बी डिस्कस्ड। जो हमारे नए नए आइडियाज थे इंडिविजुअल राइट्स के, जैसे freedom of speech, freedom of expression, ठीक है, फ्रीडम टू वोट, ये जो हमारे नए नए आइडियाज़ थे, ये नए नए आइडियाज़ जो हैं फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बाद हमारी सोसाइटी में आने शुरू हो गए। तो जब हम फ्रेंच रिवॉल्यूशन की बात करते हैं तो इसके बाद के जो चेंजेस हुए हैं, सोसाइटल चेंजेस की हम बात करेंगे कि Russian Revolution में क्या-क्या हम सोसाइटल चेंजेस देखेंगे। तो Russian Revolution की शुरुआत होने से पहले जो हमारा रशिया था वो तीन क्लासेस में बटा हुआ था। बेसिकली वहाँ के जो लोग थे वो तीन क्लासेस में लोग वहाँ पर बटे हुए थे, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले हुआ करते थे लिबरल्स, ठीक है, दूसरे थे रेडिकल्स और तीसरे होते थे कंजर्वेटिव्स, ठीक है। लिबरल कौन होते थे? अब पहला सवाल हमारे दिमाग में आता है कि लिबरल जो है, जिन लिबरल्स की हम बात कर रहे हैं, ये लिबरल्स कौन थे, ठीक है। तो ये वो लोग थे, लिबरल्स जो थे हमारे, ये वो लोग थे जो एक ऐसा नेशन चाहते थे which those, these are those people which wanted a nation which tolerate all religions। जैसे कि सेक्युलरिटी की हम बात करते हैं ना अपने इंडिया में, तो जो सेक्युलरिज्म है ये ऐसे लोग थे जो कहीं ना कहीं सेक्युलर थे, ठीक है। क्योंकि हम देखते हैं कि यूरोप जो है हमारा, इस टाइम का जो यूरोप है हमारा, वो बेसिकली रिलीजन के ऊपर भी डिवाइडेड है, ठीक है। जैसे कि कैथोलिक चर्च है, इंग्लैंड के लोग इंग्लैंड के चर्च को फॉलो कर रहे हैं, फ्रांस और स्पेन में लोग कैथोलिक चर्च को फॉलो कर रहे हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट जो एथनिसिटी है विद इन क्रिश्चियनिटी, वो भी कहीं ना कहीं प्रिविलेंट है हमारे यूरोप में, इस वाले यूरोप में, ठीक है। इसके अलावा ये अनकंट्रोल्ड जो पावर होती थी, जैसे कि ये किसके अगेंस्ट थे, ये अगेंस्ट थे अनकंट्रोल्ड पावर के, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या चाहते थे, ये एक नया वे ऑफ गवर्नेंस चाहते थे। कैसा चाहते थे? एक नया way, these want new way of governance, new way of governance, as these people were oppose to despotic rule. ये लोग जो थे, ये डेस्पोटिक रूल जो था, जो कहीं ना कहीं डिक्टेटरशिप थी, या किसी भी एक, एक राजा के पास जो अनकंट्रोल्ड पावर होती थी, उसके ये लोग अगेंस्ट थे, ठीक है। तो हम ये बात कर रहे हैं किसकी, यूरोपियन सोसाइटी की, ठीक है। तो यूरोपियन सोसाइटी के जो लोग हैं ये इसके अगेंस्ट थे, ठीक है, डेस्पोटिक रूल के। तो किसमें सबसे पहले हमने बात की है लिबरल्स की, ठीक है। लिबरल्स ये क्या चाहते थे, बेसिकली ये चेंज चाहते थे, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, रेडिकल्स की, ठीक है। इन रेडिकल्स जो है हमारे, ये जो बेसिकली रेडिकल्स हैं, ये वो लोग हैं, तो ये जो रेडिकल्स थे बेसिकली रेडिकल्स वो लोग थे जो चेंज जो चाहते थे, वो चाहते थे कि जो हमारी सोसाइटी है, हमारी जो सोसाइटी है उसके अंदर जो हमारी सोसाइटी है, उस सोसाइटी के अंदर जो गवर्नमेंट है वो किसकी हो, मेजोरिटी रूल की हो, ठीक है। ये चाहते थे कि गवर्नेंस किसकी हो, गवर्नेंस हो मेजोरिटी रूल की, मेजोरिटी रूल क्या होता है? जिसमें जो है हमारी पॉपुलेशन जो है वो वोट करती है और अपने राजा को चुनती है, ठीक है। तो जो हमारे रेडिकल्स थे ये किसके फेवर में थे? ये मेजोरिटी रूल के फेवर में थे। तो बेसिकली क्या चाहते थे? ट्रांसपोर्टेशन जो मतलब ट्रांसफॉर्मेशन जो है सोसाइटी का, ये कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद जो हमारे कंजर्वेटिव्स हैं, ये कंजर्वेटिव वो लोग थे जो चाहते थे कि सोसाइटी के अंदर चेंज तो आए, जो चाहते थे कि सोसाइटी के अंदर चेंज तो आए, बट चेंज कैसा हो? एक स्लो चेंज हो, ग्रेजुअल चेंज हो। किसके फेवर में थे ये? स्लो चेंज के। बेसिकली ये चाहते थे कि जो पुराना सिस्टम है वही सिस्टम क्या हो, धीरे धीरे इवोल्व हो, सोसाइटी के अंदर जो चेंजेस आए वो धीरे धीरे चेंजेस आए, एकदम से चेंजेस ना आए। देखो लिबरल्स ने क्या कहा, लिबरल्स ने टोटली एक न्यू वे ऑफ गवर्नेंस की बात कर दी। बेसिकली बात की है कि मान लो कहीं पर क्या है, जैसे कि कहीं पर रूल है डिक्टेटरशिप का, तो उसे बदल के ये इंडिविजुअल राइट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये किसकी बात कर रहे हैं? फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल राइट्स की ये बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा जो सिस्टम है उस सिस्टम को कंप्लीटली ओवरऑल करना चाहते हैं, उस कंप्लीटली सिस्टम को बदलना चाहते हैं, ठीक है। वहीं रेडिकल्स मेरे क्या बात कर रहे हैं, रेडिकल्स कर रहे हैं मेजोरिटी रूल की बात, ठीक है। ये भी कहीं ना कहीं सिस्टम को बदलना चाह रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो मेरे कंजर्वेटिव्स है वो चाह रहे हैं कि सिस्टम तो बदले, बट जो सिस्टम है वो एकदम से ना बदले, क्या हो, एक स्लो प्रोसेस हो, ठीक है। धीरे धीरे लोगों को उनके राइट्स दिए जाए, धीरे धीरे जो है चेंजेस सिस्टम में आने शुरू हो, ठीक है। ये फास्ट प्रोसेस के अगेंस्ट है, ये एकदम से तख्ता पलट के अगेंस्ट है, ठीक है। ये चाहते हैं कि सोसाइटी जो है वो धीरे धीरे इवोल्व करे अपने आप, ओके। इसके बाद ये रैपिड, अब बेसिकली हुआ क्या कि जब ये सारी चीजें चल रही थी, ठीक है, ये तीन फ्रैक्शन ऑफ सोसाइटी हमें यूरोप में देखने को मिलती है, ठीक है। अब अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी जो था, यानी कि 1890 से 1900 की अगर हम बात करें तो हमारी जो सेंचुरी है उस टाइम पर क्या हुआ, यूरोप के अंदर होता है इंडस्ट्रियलाइजेशन। जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो इंडस्ट्रियलाइजेशन होने के साथ एक नई क्लास निकल के आई जो बेसिकली कौन सी थी, कैपिटलिस्ट क्लास, ठीक है। कौन सी क्लास थी, कैपिटलिस्ट क्लास। कैपिटलिस्ट क्लास का क्या काम था, ये सारे के सारे इंडस्ट्रियलिस्ट थे, ठीक है। ये क्या थे, ये सब के सब लोग कौन थे, ये थे इंडस्ट्रियलिस्ट, जो इंडस्ट्रीज के मालिक हुआ करते थे। तो ये कहीं ना कहीं एक्सप्लोइटेशन करते थे किसका, लेबर का, ठीक है। तो उस लेबर के एक्सप्लोइटेशन के अगेंस्ट एक क्लास उभर के आई जिसको हमने क्या बोला, सोशलिस्ट क्लास। कौन सी क्लास उभर के आई, सोशलिस्ट क्लास। और यहीं से, यहीं से हमारा जो यूरोप है, यूरोप में हमें सोशलिज्म जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे कि रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, यही बात कही गई, growing of new cities, a class of thinkers emerge which gave the idea of socialism in Europe, ठीक है। एक क्लास ऑफ थिंकर्स निकली, जैसे कि हमने बात की थी ना फ्रेंच रिवोल्यूशन में, तो फ्रेंच रिवोल्यूशन में हमने देखा था कि जो हमारी इमर्जिंग मिडिल क्लास थी उसके अंदर क्या आए थे, बहुत सारे पॉलिटिकल थिंकर्स आए थे। तो यहाँ भी क्या होगा, जब इंडस्ट्रीज आई, नए नए शहर बने, नए नए शहर बनने से क्या हुआ कि वहां पर एजुकेशन बढ़ी, ठीक है, वर्किंग क्लास जो है स्किल्स बढ़ी, स्किल्स बढ़ेगी तो वहां पर क्या होंगे, वहां पर भी नए पॉलिटिकल थिंकर्स आएंगे। उन पॉलिटिकल थिंकर्स में सबसे इंपॉर्टेंट कौन होंगे, हमारे Frederick Engels and Karl Marx, ठीक है। ये दो जो थिंकर हैं ये कहीं ना कहीं सोशलिज्म की थ्योरी देंगे। ये बात करेंगे किसकी, प्रोलेटरेट मूवमेंट की, प्रोलेटरेट रिवॉल्यूशन की ये बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, प्रोलेटरेट Revolution की। अब यहाँ से सवाल बनता है, आपका NDA का एक सवाल बनता है कि जो प्रोलेटरेट है, सबसे पहले तो यही बात बनती है कि प्रोलेटरेट है होते कौन है। तो प्रोलेटरेट जो है मेरे, प्रोलेटरेट है मेरी वर्किंग क्लास। जो वर्किंग क्लास के लोग हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं प्रोलेटरेट। कौन सी क्लास के लोग? वर्किंग क्लास के लोग, ठीक है। वहीं, वहीं पर जो मेरे इंडस्ट्रियलिस्ट या कैपिटलिस्ट जो हैं इन्हें बोलते हैं बुर्जोइज। तो कहीं ना कहीं जो बुर्जोइज हैं वो क्या कर रहे हैं, वो एक्सप्लोइटेशन कर रहे हैं। किसका, किसका एक्सप्लोइटेशन कर रहे हैं? वर्किंग क्लास का। क्योंकि बेसिकली होता क्या है, कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स जो हैं वो कहते हैं कि जो सोशलिज्म है, सोशलिज्म में क्या है कि जितना भी प्रॉफिट हुआ, जो भी चीज़ें हमें इनकम हुई है किसी भी उससे हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है, उसको हम सोसाइटी में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। बट होता क्या है कि ये जो है बेसिकली कैपिटलिस्ट क्लास में क्या हो रहा है कि जो पैसा है, जो पैसा है मतलब बेसिकली वर्कर्स ने क्या किया, एड ऑन किया, ठीक है। मतलब किसी भी चीज़ में क्या किया है वर्कर्स ने, मान लो एक एक्स जो है, पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे चलते हैं, आगे बात करेंगे, ठीक है। आगे हम बात करेंगे कि कैपिटलिस्ट क्या होते हैं, प्रोलेटेरिएट क्या होते हैं, बुर्जोइज क्या होते हैं, इन सब की हम बात करेंगे, ओके, ठीक है। ले लिया, चलते हैं आगे। तो जैसे कि मैंने आप लोगों से कहा कि जो वर्कर क्लास होती है, जो वर्किंग क्लास होती है, देखो मान लो, मान लो एक एक्स जो है एक रॉ मटेरियल है, ठीक है। एक्स एक रॉ मटेरियल एक कंपनी में आता है, ठीक है। किसकी कंपनी है? एक कैपिटलिस्ट की कंपनी है, एक कैपिटलिस्ट जो है उसकी कंपनी है। ये जो एक्स हमारा गुड्स है, ये कोई भी जो सामान है, ये किसमें ट्रांसफॉर्म हुआ? वाई में ट्रांसफॉर्म हुआ, ठीक है। मान लो इसकी पहले जो वैल्यू थी वो हम डॉलर्स में मान लेते हैं, इसकी वैल्यू थी ट्वेंटी डॉलर, ठीक है। जब ये वाई में कन्वर्ट हुआ तो इसकी जो वैल्यू हो गई वो हो गई सिक्सटी डॉलर, ठीक है। इसके अंदर इसलिए मान लीजिए यहाँ पर इसने दस डॉलर खर्च किए हैं, किसके ऊपर? दस डॉलर खर्च किए हैं इसने इस पूरे प्रोसेस के ऊपर, ठीक है। मतलब बेसिकली मशीनरीज और ये सब जो चीज़ें यूज़ की हैं, कितने खर्च की हैं मशीनरी वगैरह पर और अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पर एक प्रोडक्ट को फिनिश्ड गुड बनाने के लिए इसने दस डॉलर खर्च किए। प्लस अगेन जो है इसने दस डॉलर खर्च किए हैं वेजेस के ऊपर, ठीक है। एक अंदाजा ले रहे हैं हम, ये जस्ट ये क्या है, एक रफ आइडिया है ताकि आप लोग समझ सके। ये किसके ऊपर है? वेजेस के ऊपर। अब देखो कितना खर्च हुआ, चालीस डॉलर, ठीक है। कैपिटलिस्ट को कितने मिले? साठ डॉलर। फायदा कितना हुआ है? बीस डॉलर का, ठीक है। अब देखो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि देखो ये जो इसने दस डॉलर इस वेजेस को दिए हैं, जो इस, इसने एक वर्कर को दस डॉलर दिए हैं, ये जो दस डॉलर हैं, इस दस डॉलर का इसने वैल्यू एडिशन कितना किया है? लगभग तीस डॉलर का।
वैल्यू एडिशन हुआ तीस डॉलर का, लेकिन उसे मिला कितना है? दस डॉलर, ठीक है। ज़्यादा काम सारा किसने किया है? इस वर्कर ने किया है। प्रॉफिट किसने कमाया है? हमारे इस कैपिटलिस्ट ने कमाया, ठीक है। तो वो कहता है कि जो प्रॉफिट है, ये वर्कर का प्रॉफिट है, तो ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए वर्कर्स के बीच में, ठीक है। ये थ्योरी थी हमारी किसकी? कार्ल मार्क्स की, ठीक है। और यहीं से जो है कैपिटलिस्ट क्लास के अगेंस्ट जो है वो रिवॉल्यूशन की बात करते हैं, वो रिवॉल्यूशन की बात करते हैं प्रोलेटरेट की, कि प्रोलेटरेट जो है बुर्जुआज क्लास के क्लास क्या क्या करेगा? रिवॉल्यूशन करेगा। और यही हमारा क्या है? सोशलिज्म है, ठीक है। खैर आगे हम बात करेंगे, आगे हम बात करेंगे तो Karl Marx was against the capitalist society. जैसे मैंने आप लोगों को बताया अभी, कार्ल मार्क्स किसके अगेंस्ट थे? कैपिटलिस्ट सोसाइटी के अगेंस्ट थे, ठीक है। और वो किसके फेवर में थे? कम्युनिस्ट सोसाइटी के वो फेवर में थे। और वो कहते थे कि कम्युनिस्ट सोसाइटी जो है वो सोसाइटी है फ्यूचर की, ठीक है। कम्युनिज्म जो है वो क्या है? सोसाइटी है फ्यूचर की सोसाइटी की वो बात करते थे, ठीक है। बाई एटीन सेवेंटीज सोशलिस्ट आइडियाज जो हैं वो पूरे यूरोप में फैलने शुरू हो गए, ठीक है। और सोशलिस्ट ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिस ऑर्गेनाइजेशन का नाम था सेकंड इंटरनेशनल। ओके, अब देखो 1914 से पहले 1914 में राज हुआ करता था रशिया के अंदर जार निकोलस टू का, ठीक है। किसका राज था? जार निकोलस टू का। और उससे पहले जितने भी ये सोशलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस थे, चाहे वो सेकंड इंटरनेशनल हो चाहे कोई भी, ये सब के सब क्या थे? इलीगल ऑर्गेनाइजेशंस थे। तो इन सबको छुपकर काम करना पड़ता था, नहीं तो इनके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाती थी, ठीक है। जार निकोलस टू ने इन सबको क्या बना रखा था? इलीगल ऑर्गेनाइजेशन जो है इन सबको डिक्लेयर कर रखा था, ठीक है। इसी तरह से जैसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइज इंटरनेशनल बॉडी बनी है सेकंड इंटरनेशनल, उसी की तरह से वर्कर्स ने इंग्लैंड और जर्मनी में भी एसोसिएशंस बनाने शुरू किए, ठीक है। By 1905 socialist and trade union formed a labour party in Britain. Britain के अंदर जो आज भी हम देखते हैं, ब्रिटेन के अंदर दो पार्ट टू पार्टी सिस्टम है, ठीक है, जिनमें से एक पार्टी क्या है हमारी? लेबर पार्टी, ठीक है। तो लेबर पार्टी जो है वो ब्रिटेन के अंदर और सोशलिस्ट पार्टी बनाई किसके अंदर? फ्रांस के अंदर। ये पार्टीज का फॉर्मेशन हुआ। <coughs> और ये सारी की सारी पार्टीज हमारी किस काम पर बेसिस बेसिकली किस चीज़ पर काम कर रही थी? सोशलिज्म के आइडिया पर काम कर रही थी। और इनका जो ओरिजिन है वो भी किसकी वजह से हुआ है? सोशलिज्म की वजह से ही इनका ओरिजिन हुआ है, ठीक है। World History मानता हूं कि थोड़ी सी थोड़ी सी टैकी है, ठीक है, थोड़ा समझने में से समस्याएं आती हैं, बट हम कोशिश करेंगे कि इसे सिंपलर वर्ड में आपके NDA के एग्जाम के लिए जो है जितना अच्छे से हो सके हम उसे इतना अच्छे से पढ़ सके, ताकि जो भी क्वेश्चन आपके यहाँ से बनते हैं वो क्वेश्चन हम उठाकर NDA में क्वेश्चन बनते हैं World History से, ठीक है, और हम कोशिश करेंगे कि जो क्वेश्चंस World History में बनते हैं NDA में, NDA से, NDA के अंदर जो World History के क्वेश्चंस बनते हैं आप उन क्वेश्चंस को आसानी से कर पाए, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की, ठीक है। आगे बात करते हैं, स्क्रीनशॉट लेना चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, फिर आगे हम इसकी बात करते हैं। बाय the way screenshot के अलावा भी जैसे ही आप जो मतलब वीडियो देखोगे यूट्यूब के अंदर, तो आपका जो हमारा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर ये सारे के सारे नोट्स जो है आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, ताकि आप आसानी से इन्हें पढ़ सको। वहाँ से आप हमारे नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहीं पर हमारे टेलीग्राम का चैनल भी होगा, उसी टेलीग्राम के चैनल से बेसिकली अगर आप वहाँ से डायरेक्टली गूगल से नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमारे टेलीग्राम पर आ सकते हैं, वहाँ से जो लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप हमारे Telegram Channel से भी ये नोट्स को जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। फाइनली सोशलिज्म का आइडिया आया। सोशलिज्म के आइडिया के साथ क्या होता है, कहीं ना कहीं Russian Revolution की शुरुआत हो जाती है, ठीक है। आज हम बात करेंगे किसकी, Russian Revolution की शुरुआत की, ठीक है। तो जो अब तक हमने समझा ये पूरा का पूरा क्या था, Russian Revolution के लिए एक बैकग्राउंड बन रहा था कि Russian Revolution जो है वो किस तरह से होगा, क्या-क्या चीज़ें Russian Revolution में हुई हैं, सोसाइटी का डिवीजन कैसा था, ठीक है। ये सारी बात हमने क्या की है Russian Revolution के अंदर हमने समझी है, इसके एक हमने मतलब बेसिकली लिया है एक बैकग्राउंड चेक, ठीक है। अब हम आगे बात करेंगे Russian Revolution की। आई होप कि इस वीडियो में आपका जो कहीं ना कहीं एक डाउट्स थे सोसाइटी के बारे में, सोशलिज्म के बारे में, जैसे कि डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रेडिकल्स कौन थे, कंजर्वेटिव कौन थे, ठीक है, सोशलिस्ट कौन थे और लिबरल्स कौन थे, तो ये डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन बनते हैं NDA में, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हमने आज देखी है, ठीक है। प्रोलेटेरिएट क्या है, ठीक है, तो प्रोलेटेरिएट क्या है, हमारी वर्किंग क्लास है, बुर्जोइज क्या है, कैपिटलिस्ट क्लास है। यहाँ से हमारे डायरेक्ट क्वेश्चंस जो हैं ये आप कवर अप कर सकते हैं हमारे पूरे इस रशियन, Russian Revolution के बैकग्राउंड से, ठीक है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कंप्लीट Russian Revolution की और समझेंगे कि क्या-क्या चीजें हमारे Russian Revolution के इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Stay tuned for our next video. जय हिंद, जय भारत।